हाँ जी, तो how to decide a perfect marketing budget बहुत मुश्किल है, बहुत सारे मल्टीपल फैक्टर्स के ऊपर जज करना, बट स्टिल मैं दो चीज़ें बताऊंगा आपको जो आप यूज़ कर सकते हो अपना marketing budget decide करने के लिए। तो आज इसके बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है गुरशन सिंह और आप देख रहे हो easy digital marketing. तो सबसे पहली चीज़ पे टिप पे बढ़ते हैं कि जब भी आप अपना marketing budget decide करते हो तो आपको पहले मार्केट के अंदर ये देखना पड़ेगा, जो भी अपने प्रोडक्ट सर्विस बेचने जा रहे हो उसको कस्टमर को एक को एक्वायर करने के लिए क्या कॉस्ट आती है, और उस कॉस्ट को अगर एक्वायर करने को आती है तो आप उसे मल्टीपल कर दो target targeted number of leads और sales that whatever you want to achieve. तो सिंपली अगर हम बोलें कि अगर एक कस्टमर को एक्वायर करने के लिए मेरे सौ रुपये लगते हैं तो दस कस्टमर अगर मैं एक हफ्ते में भी जाता हूँ फॉर एग्जांपल, तो दस और सौ को मल्टीप्लाई करूँगा हज़ार रुपये हो गए। तो एक हफ्ते के हज़ार रुपये लगे, महीने के मेरे चार हज़ार रुपये लगे, मेरा marketing budget हो गया फॉर एग्जांपल। इतना कम होता नहीं है, बट जस्ट सिंपली मैं आपको बता रहा हूँ। सिंपली जो इसे और मैं एक्सप्लेन करता हूँ तो ये बात होती है कि जो भी आप अगर पेड एड्स रन करने जा रहे हो, एसईओ में इन्वेस्ट कर रहे हो, जिसमें भी कर रहे हो, और इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग में कर रहे हो, तो अगर आपने पचास हज़ार की वीडियो बनवा के किसी इन्फ्लुएंसर के वीडियो डलवाई है और वहाँ से आपको सौ कस्टमर आए हैं, तो आप डिवाइड कर सकते हो कि आपको पर कस्टमर कितना पड़ा, राइट। सिंपली अगर आप एड्स रन कर रहे हो, सौ क्लिक्स आने पे आपके दो कस्टमर एक्वायर हो रहे हैं, तो सौ क्लिक्स खाने पे, मतलब आपकी ऐड पे सौ क्लिक्स आते हैं, वो बंदे वेबसाइट पे जाते हैं और दो कस्टमर उसमें से बेसिकली कन्वर्ट होते हैं। आपका प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल पाँच सौ रुपये का है तो हज़ार रुपये की आपकी सेल्स हो गई। तो अब वो सौ क्लिक्स जो आपकी ऐड पर आए हैं उसे लाने के लिए आपको फॉर एग्जांपल पाँच सौ रुपये खर्चने पड़ते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि आपको ढाई सौ रुपये खर्च करने पे एक कस्टमर मिल रहा है, है ना। तो आपने पाँच सौ रुपये में सौ क्लिक आए तो आपके दो कस्टमर बने जिनके हज़ार रुपये की सेल्स हुई। तो इस तरीके से आपको अगर जितने भी कस्टमर चाहिए आप उसे सिंपली मल्टीप्लाई कर सकते हो। एडिशनली दूसरी टिप जो होती है, दूसरा पॉइंट जो है वो है सॉफ्टवेयर कॉस्ट। मे बी आपका एक सी आर एम हो, मे बी आप टीम मैनेजमेंट के लिए या पीपल मैनेजमेंट के लिए या प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए सॉफ्टवेयर ख़रीदते हो, जैसे बेस कैंप वगैरह या और भी आसना वगैरह, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं। इन सब के अलावा और कोई अगर आप एसईओ की सर्विस प्रोवाइड करते हो क्लाइंट्स को डायरेक्टली, तो एच आर एफ ख़रीदते हो, एस एम रश ख़रीदते हो, इन सब तरह के सॉफ्टवेयर ख़रीदते हो, उसकी कॉस्टिंग मंथली जो जा रही है उसे भी आप अपने marketing budget में डिस्ट्रीब्यूट करोगे कि हाँ अगर मेरा पचास हज़ार का बजट है तो इतना तो मेरा सॉफ्टवेयर में जाएगा, बाकी कस्टमर एक्विजिशन पे जाएगा। इस तरीके से आप अपना मंथली बजट बनाओगे। इसके बाद तीसरी टिप जो है इसके साथ ही एडिशनली बोनस टिप वो ये है, जैसे जैसे आपका रेवेन्यू आता है आप अपने marketing budget को स्केल करो। जैसे जैसे आप marketing budget को स्केल करोगे रेवेन्यू के साथ साथ जैसे जैसे आपके पैसे आ रहे हैं उसको दोबारा मार्केटिंग में लगाओ। तो इस तरीके से आपका मंथली marketing budget जो है वो बढ़ता रहेगा रेवेन्यू के साथ, आपकी रेवेन्यू भी बढ़ती रहेगी साइमल्टेनियसली।
तो ये है सिंपल सी चीज़ marketing budget को बनाने का तरीका। अपनी जो मैनेजमेंट है, हायर मैनेजमेंट जो है, आप अगर कंपनी में भी काम करते हो तो उनको परसुएड करने का तरीका कि भाई पहले हम इतने लगाएंगे, इससे अगर इतने कस्टमर भी एक्वायर होते हैं, इतनी रेवेन्यू बनती है, देन उसे दोबारा अगेन इन्वेस्ट करेंगे marketing budget में, उससे दोबारा इतनी है कि इतने टाइम बाद जब C L V metric improve होगा हमारा, मतलब कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू, अगर आपको नहीं पता तीन मैट्रिक कौन सा है तो मैंने वीडियो बना रखी है three metrics to grow your business वाला सिस्टम, ऐसा कुछ टाइटल था, वह एक बार देख लेना। तो तीन मैं वो आई बटन में दे दूँगा ऊपर। तो इस तरीके से आप जब इन्वेस्ट करते जाओगे वो सारा, तो आपका marketing budget भी इंप्रूव होगा, रेवेन्यू भी इंप्रूव होगी। तो I hope ये वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक और शेयर ज़रूर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं ऐसी digital marketing related trick, tips और टॉपिक्स कवर करता रहूँगा जो आपको आपका करियर एनहांस करने में मदद करेगी, साथ ही साथ अगर आपका कोई बिजनेस है तो उसे ग्रो करने में मदद करेगी। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए थैंक्स यार, बाय।